Hi everyone, welcome to my YouTube channel आज की वीडियो में मैं आपको MCA इंटरेंस की complete roadmap का बारे में बताने जा रहा हूँ कि आप कहां कहां से कौन कौन सारी resources पढ़ सकते हैं और कैसे आप सारे premium MCA colleges में top rank कैसे ला सकते हैं सारा preparation strategy, सारा resources मैं आपको बताने जा रहा हूँ सो प्लीज इस वीडियो को लाश्ट देखे और मैंने भी यहीं सारे resources follow किया था और मैं सारे MCA इंटरेंस में top rank लाया था in fact बहुत सारे इंटरेंस हैं जब मैं top 10 में rank आया था और किसी भी और other exam है किसी भी exam में में मेरा 100 के बाहर rank गया ही नहीं सब में किसी में 4th, 9th, 12th, 19th, 54 इसे ही rank में राया था सारे MCA इंटरेंस में सो मैं उन सारे resources को मैं आपके सारे सेयर करने वाला हूँ और वीडियो को अंत में मैं बहुत अच्छे tips देने वाला हूँ कि इस resources के तियारी करने बाद और कैसे better preparation कर सकते हैं सब प्लीज इस वीडियो को अंत तक देखे और एक और चीज में बताना चाहूँगा कि अगर आप MCA इंटरेंस के त्यारी कर रहे हैं या future में करने वाले हैं तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें और इस चैनल से जूड़े रहें बहुत सारे exclusive content में MCA preparation से related में लाने वाला हूँ इस चैनल पे तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें तो चलिए continue करते हैं MCA इंटरेंस preparation का road में तो सबसे पहले जानते हैं कि MCA इंटरेंस का syllabus क्या हैं कहां कहां से questions पूछे जाते हैं MCA इंटरेंस के लिए जो आपका syllabus है जो questions पूछे जाते हैं वो mostly 5 subjects से questions पूछे जाते हैं जिसमें first आता है आपका mathematics जो सबसे जादे important है second है आपका quantitative aptitude third है आपका reasoning fourth है आपका English and fifth है आपका computer fundamental अब जानते हैं कि each and every subject का आप कौन-कौन सा resource से refer कर सकते हैं और कैसे आप better preparation कर सकते हैं every subject का तो आप थोड़ा से पर tension नहीं लिए जो भी मैं subject जो भी मैं books बताने वाला हूँ जो भी resources मैं बताने वाला सारे का link मैं वीडियो के description में डाल दूँगा जहां से आप जाकर buy कर सकते हैं सारे books तो please आप tension नहीं लिए उसके लिए तो सबसे पहले start करते है mathematics तो दीखे mathematics बहुत important subject है आपका MCA इंटरंस के लिए तो इसमें mathematics में जो questions mathematics जो level of mathematics से questions आते हो है आपका mostly plus two level में आपने जो भी math पढ़ा है questions वहीं से पूछे जाते हैं और जिसके लिए आप resource follow कर सकते हैं सबसे पहले आपका मैं जो भी चीज बताऊँगा उसमें मैं assume करूँगा आपके पास knowledge zero है कई चीज चुका तो सबसे पहले जो resources follow कर सकते हैं MCA mathematics के लिए सबसे पहले आपका basic strong करना पड़ेगा आपका basic strong नहीं है आप आपने प्लस टू में अच्छे से नहीं पढ़ा है mathematics तो सबसे पहले आपका basic strong करना बहुत जुरूरी है तो सबसे first mathematics resource आता है वो है आपका senior secondary school mathematics भाई R.S. रगवाल यह बहुत ही important book है अगर आपकी basic सही नहीं है तो यह book अगर आप इसमें दो पाट आता है 11 तो 12 के दो पाट आती है अगर यह आपने complete कर लिया तो समझ जाओ कि basic बहुत जादे strong होगा फिर आप आगे कि जो मैं mathematics का book बताने जा रहा हूँ वो फिर आप पढ़ेंगे तो बहुत आपका आपको helpful मिलेगा इसमें दो पाट आता है यह बहुत आपको helpful मिलेंगे फोर्थ है लास्ट आता है वो है आपका इसमें बहुत इंपोर्टेंट बूक है तो यह चार बूक आपने अगर कर लिया सच बताओं आपकी mathematics इतनी strong हो जाएगी कोई भी MZA in Trans में आप एक भी math question मिस नहीं करोगे I can assure that और मैं भी यहीं से त्यारी किया था अब move करते हैं second important segment में जो की है quantitative aptitude quantity aptitude लेके दो बूक आता है first है quantity aptitude for competitive examination by R.S.Ragwal यह बहुत important book है जो आप सब जानते होंगे तो बाइदो फिर से में बताना चाहाँ जो भी book में मिनसें कर रहा हूँ सारे का link मैं discussion दे दूँगा जहां से आप जाका buy कर सकते हैं और second book आता है जो की सब के लिए जुरूरीर नहीं है बट आप चाहते हैं कि आपको मतलब आपको और जादे strong करना है quantity aptitude तो आप पढ़ सकते हैं तो second book का नाम है वो है How to prepare for quantity aptitude for cat जो की अरुन सर्मा का book है अरुन सर्मा ने लिखा है यह बहुत important book है अगर आपने यह दो book पढ़ लिया quantity aptitude के लिए सच बता हूँ आप एक भी question miss नहीं करोगे कोई भी MC entrance के एक भी question आप miss नहीं करोगे So अब move करते हैं next segment के तरफ ओ है reasoning reasoning दो type के होता है verbal और non-verbal तो दोन उस reasoning से question आते हैं तो reasoning के लिए जो resources follow कर सकते हैं एक है आपका modern approach to verbal and non-verbal reasoning reasoning by R.S.Ragwal यह बहुत इची बूक है आप सब जानते ही होंगे इसके बारे में और second आता है जो कि मेरा फेबरेट है मैं भी तियारी किया था मैंने दोनों पढ़ा था तो यह भी आप ले सकते हैं जो है A new approach to reasoning verbal, non-verbal and analytics और यह लिखा गया है B.S.E.G.Wali के द्वारा और यह अरिहन पप्लिकेशन की है यह बहुत important book है तो यह दो आगर आपने पढ़ लिए अरिजनी के लिए तो आप कोई भी questions मिश नहीं करोगे I can ensure that अब move करते हैं another statement के तरफ जो है English English के लिए एक ही book काफी है जहां से मैंने भी त्यारी किया था ओ है आपका objective journal English by R.S.A.G.Wali यह बहुत important book है और यहां साना पढ़ लिया था आपको कोई और book पढ़ने जुरत नहीं है यह बहुत अच्छी book है अब move करते हैं computer fundamental के तरफ computer fundamental में बहुत basic question पूछ जाते हैं अगर आप BCA अलेडी किया है तो आपके लिए तो बहुत अशान है बट आपने BCA नहीं भी किया है तो यह बहुत easy question पूछे जाता है और कोई टेंसल नहीं जुरूत नहीं है तो यह book है जो more than enough है जहां से मैंने भी पढ़ाई किया था बुक का नाम है Computer Fundamental Architecture and Organization by B.RAM यह बहुत important book है और more than enough है computer fundamental के लिए और computer fundamental बहुत easy question पूछे जाता है लेट से कि binary number को octal में कैसे convert करते है hexadecimal को octal number में कैसे convert करते है और छोटे मोटे basic question पूछे जा सकते computer fundamental में और यह book आपने कर लिया तो समझ जा आपने कोई भी question of miss नहीं करोगे I can see you do तो यह जो भी resources में ने बताया mathematics reasoning, English, quantity aptitude, computer fundamental यह तो आपने यह तो आपो कर नहीं करना है उसका लावा एक और complete package guide है complete MCA का book है जो कि एक book में ही सारा चीज कवर किया गया तो additional resources तो करना ही करना है अगर आप आप इस्टील आपके पस टाइम आप इस्टील चाहते हैं थोड़ा और preparation करना तो आप एक और book है जिसका नाम है Study Package for MCA Entrance by Amit A. Magrawal और यह Aryan Publication का book है तो यह complete single guide है जिसमें सारा syllabus कवर किया हुआ है तो यह भी आप refer कर सकते है एडिशनल टू जो भी मैंने बताया तो यह था आपका complete MC Preparation Road Map और आपने अगर सारा जिस जो भी मैं बताया यहां से follow किया सच बताओं आप सारे MC का सारे top column में top rank ला सकते हो और मैं भी यहीं से पढ़ाई किया था यहीं resources follow किया था और सच बताओं मेरे लिए बहुत useful रहा था और उसके बाद मैंने बहुत लोग आइड किया और सारे जो भी refer किया जो भी इन resources के refer किया सब के बहुत अच्छा rank as secure किया था तो hope करता हूँ आपके लिए video बहुत useful रहा होगा जो भी resources मैंने बताया सारे सारे आपको इस video के discussion में link मिल जाएका अंत में कुछ आपको मैं important tips देना चाहूँगा कि कैसे आप resources follow करते time कैसे आप और बेटर त्यारी कर सकते हैं कुछ important tips बताना जारा हो जो आपके लिए बहुत useful हो सकते हैं तो देखे आप जो भी chapter पढ़ रहा है अच्छी बात है आपने सारे chapter के सारे question solve कर लिया that's really great but that is not enough उसके अलावा आपको क्या करना है जो भी आप chapter let's say आपने कोई quadratic equation पढ़ लिया कोई भी math का subject chapter पढ़ा या कोई भी reasoning का chapter पढ़ा पढ़ने के बाद आपको हर एक chapter बात आपको खुद का test करना जरूरी है तो आप chapter by mock test दे सकते हैं जिससे आपको पता चलेगा आपने जो भी पढ़ाई कि आपको कितना समझ में है और कितना competent है उस chapter के लिए उसके अलावा next चीज आते है जो important point है वो आप mind में रख सकते हैं वो है आपका revision of past topics that is really important आपके और new chapter पढ़ते जा रहे हैं और previous चीज भूल रहे हैं तो आपको end of the day आपको over the time आप zero पही रहोगा आपका actual progress नहीं हो रहा है तो उसके लिए आप 80-20 रोल follow कर सकते हैं past topic का revision करने के लिए तो ऐसे हैं कि 80% time आप current topics पर दे सकते हैं पढ़ लिया पूरा चीज पूरा complete होगा पूरा syllabus पढ़ लिया आपने तो आप जो भी previous year question है जो भी जितने सारे MCA interns के previous year question है सारे का revision करें बहुत important role play करें कि बहुत सारे question उसमें से previous year से भी आते हैं आपको आ सकते हैं और आपको previous year question रिभाइज करेंगा तो पता चलेगा आपका लिमिटेड टाइम है तू आउर से थी आउर जितने टाइम होता है एक्जाम के उसमें कितने सारे question कर सकते हैं कर पा रहे हैं उससे आपको रिली पता चलेगा कि क्या कहां लाइक करें और क्या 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 इंको इंप्रूब करने जुरूत है उसके अलामा मैंने तो आपकी एक बार पूरा अपने chapter कर लिया है फिर आता है आपका कि कितना मॉक्टेस दे रहे हैं कि मॉक्टेस देली प्ले दकी रोल आप जितना मॉक्टेस देंगे उतना ही आप पर्फेक्ट बनते जाएंगे प्लामा मैं मॉक्टेस देली मॉक्टेस देली है तो आपकैस कि और बनते जाएंगे आप इस चैनल से जूड़े रहें और मैं आपको आने वाले टाइम में बहुत सारे मौक्टेश का सीरीज लाने वाला हूं जो बताऊंगा आप कैसे आप दे सकते हैं सारा चीज मैं प्लानिंग कर चुका हूं जो भी wspamCist educate और आपके दोशत थ्यारी करें जो भी तियारी करने वालें फ्यूचर में प्लिग शूट 5 descriptive वीडियो में और अगर मेरा मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा था प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोट्सों को सेयर करें ना भूलें और ऐसे ही जूड़े रहे मेरे चैनल से और बहुत सारा अच्छे अच्छे कंटेंट में लाने वाला थेंकू सो मच पर वाचिंग में वीडियो धन्यावाद पार रूलें ना अगयाद करे रहे मैं झाल MooW